अवधेश जी, वो कह रहे हैं कि भाई दिल्ली की वॉशिंग मशीन शुरू हो गई।
नहीं, कई बार हम विश्लेषण करते हैं ना तो थोड़ा घटनाओं की प्रतीक्षा की बजाय कुछ सीमा से भी बाहर जाते हैं कि अभी मुख्यमंत्री का उम्मीदवार तक हमने घोषित कर दिया है उनको, या संभावना जता रहे हैं। देखिए, इन्होंने अपने पत्र में इतना तो कहा है कि आपने हमको काम करने के लिए अवसर दिया है केजरीवाल जी के प्रति, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और सब कहे हैं, जब ये शपथ ले रहे थे आतिशी के साथ, आतिशी तो जब बाहर आए थे पत्रकारों से इन्होंने कहा था कि भाई हमारा अगला मिशन जो है एक ही है, arvind kejriwal जी को मुख्यमंत्री बनाना। तो इतने कम दिन में कैसे समझ में आ गया कि शीश महल की गड़बड़ी है, जमुना की सफाई नहीं हुई है, सारी आ गई। दूसरा है कि कोई इन्होंने अंदरूनी बात नहीं कही है, केवल उतनी ही बात है जो जनता के बीच वो मुद्दे के रूप में विद्यमान है। अंदर की कोई बात कि केजरीवाल जी की कार्य पद्धति क्या है या हमारे पर हमारे संबंध है उसके कारण समस्या हो रही थी। बाकी शीश महल हम लोग चर्चा कर रहे हैं, जमुना की सफाई की चर्चा कर रहे हैं, वो अपना काम करने का एजेंडा भूल के राजनीतिक रूप से arvind kejriwal काम कर रहे हैं, ये सामान्य सी बातें वो बोल रहे हैं। अभी तक उस बात से ऐसा नहीं लगता है कि कैलाश गहलोत के सामने इस्तीफा देने की क्या वजह हो गई थी, ये उसमें से कहीं स्पेसिफिक नहीं है। तो उन्होंने एक मोटा मोटी दिया है। अभी भारतीय जनता पार्टी अगर इस प्रकार की पार्टी है कि जो भी बाहर से आएगा उसको शामिल करो और उसका परिणाम वो उसने भुगता है, उसका परिणाम उत्तर प्रदेश में भुगता है, उसका परिणाम पश्चिम बंगाल में भुगता है, झारखंड में भी अनेक सीटों पर भुगत रही है।
जी।
तो वो अगर उस रूप में है तो उस पर मुझे कुछ नहीं कहना है। ये जाट थे, पिछले बार आईएनएलडी के एक जाट इनके विरुद्ध लड़े थे और बहुत करीब टक्कर हो गई थी, बीजेपी वहां थर्ड पोजीशन में आ गई थी। तो एक संभावना यह हो सकती है कि अगर बीजेपी में जाएंगे तो आईएनएलडी का बीजेपी से गठबंधन है तो इनके विरुद्ध उम्मीदवार खड़ा नहीं हो, उसमें एक संभावना जो रणनीतिक मुझे दिखाई दे रही है। लेकिन दूसरी ओर कैलाश गहलोत एक बहुत सोबर मिनिस्टर माने जाते थे। दिल्ली के जो पॉलिटिकल कल्चर है, जो वहां का एलिट कल्चर है, जो छात्र संगठनों का कल्चर है, उससे निकल के आए थे, जिनका दिल्ली का पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, बिजनेसमैन। ऐसा व्यक्ति छोड़ के जा रहा है तो इसका मतलब वातावरण में कुछ बदलाव दिल्ली में है।
सर मैं अपडेट कर देता हूं क्योंकि आम आदमी पार्टी ने रिएक्ट कर दिया है अब अपने मंत्री के इस्तीफा देने पर। उन्होंने कहा कैलाश गहलोत के खिलाफ ईडी और इनकम टैक्स के कई मामले चल रहे थे। ये मैं आपको आम आदमी पार्टी का स्टेटमेंट पढ़ के दिखा रहा हूं। इनके खिलाफ ईडी और इनकम टैक्स के कई मामले थे। कैलाश गहलोत पर रेड भी हो चुकी थी ईडी और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की। उनके पास बीजेपी के पास बीजेपी में जाने के सिवा और कोई विकल्प नहीं था। यह बीजेपी का गंदा षड्यंत्र है। बीजेपी दिल्ली चुनाव ईडी और सीबीआई के बल पर जीतना चाहती है। वही बात वो कह रहे हैं कि भाई दबाव था।
नहीं नहीं, आम आदमी पार्टी तो जब हमारे मनीष सिसोदिया जी गए तो बताया कि हम पर तो दबाव था कि तुम इतने विधायक को लेके आ जाओ और तुम्हारा केस हटा देते हैं। क्या यह संभव है कि इतने अड़सठ विधायक में से ये एक साथ इतनी भारी संख्या में कोई दल बदल कर दे। बहुत सारी बातें होती है। ईडी ने शराब में तो इनसे पूछताछ के लिए एक्यूज के रूप में नहीं बुलाया था, इनको एक गवाह के रूप में कि आप, हाँ, एक्यूज के रूप में नहीं बुलाया था, ये बहुत ध्यान रखना चाहिए।
हाँ, अक्यूज नहीं थे
एक्यूज के रूप में नहीं बुलाया था, न इनकी अरेस्टिंग हुई थी, न इनके खिलाफ कोई वारंट की बात थी, न ईडी का कोई ऐसा स्टेटमेंट था। इनकम टैक्स की नोटिस तो हमारे आपके यहां भी आती रहती है भाई, इनकम टैक्स सामान सा मामला है।
ये उन पर पीएमएलए का केस भी चल रहा है,
नहीं, नहीं, सुन, अरे केस है, केस है, नहीं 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 केस,
नहीं, इनके ऊपर केस तो था, ये तो मुझे मतलब अब एग्जैक्टली नहीं याद है,
पीएमएलए का केस है
सुने सुने केस
लेकिन था केस।
इसमें दो चीज़ था सौरभ, एक तो उस मामले लिकर मामले के अगर लेके बात करें, पहली बात तो ये कि जो मसौदा यानी कि ड्राफ्ट तैयार किया गया था उसमें जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स
एक सेकंड।
वो उसमें शाम।
थे उसमें वो शामिल थे तो होंगे ही, सरकार के बड़े मंत्री थे तो उसमें रहे ही। दूसरी चीज़ कि इनका जो सरकारी घर था वो विजय नायर को दिया गया था और किसी भी सरकार में, arvind kejriwal के सरकार में कोई घर किसको देना ये फैसला कौन करता है, मंत्री करता है क्या? जब इनको उस घर की जरूरत नहीं थी तो वो किस लेवल से डिसीजन आया होगा पता नहीं। तो ये चीज़ें ऐसी नहीं थी, इनकी पूछताछ लगभग मार्च में हुई है सौरभ, और अगर वैसी कोई चीज़ इनके सामने आई होती तो अगर बाकी मंत्री गिरफ्तार हो रहे थे तो ये क्यों नहीं हो गए होते?
और क्या,
हम्म
ये मामला मामला सिर्फ और सिर्फ ये है कि क्योंकि इनकी ट्यूनिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है एलजी प्रशासन के साथ, आम आदमी पार्टी arvind kejriwal इस बात को कतई नहीं पहचान रहे थे कि भाई इतना आप सेम पेज पे कैसे रह सकते हैं।
हम्म नहीं नहीं, अच्छा फिर मुझे आप बताइए कि मतलब उनको
लेकिन शीश महल में तो उन्होंने कई बैठकें की होंगी केजरीवाल साहब के साथ पहले।
नहीं, उसमें देखिए दो चीजें, कोई व्यक्तिगत खुन्नस में चिट्ठी में तो नहीं बताएगा ना, चिट्ठी में तो आप पब्लिक नैरेटिव पे ही जाएंगे जो कि जनता को पसंद आए।
ये पब्लिक नैरेटिव नहीं है, ये बीजेपी का एजेंडा वाला
नहीं नहीं
नहीं, जो चिट्ठी उन्होंने लिखा है वो पब्लिक नैरेटिव पे भी जाएंगे ना वो।
नैरेटिव है।
नहीं, ये हाँ, ये तो ये तो जनता के लिए है ना।
हाँ
नहीं नहीं, मैं वही कह रहा हूँ भाई साहब हमको बाहर निकलते हैं, इतनी गंदी यमुना, हमको बड़ी शर्म आती है, हमने कोई काम नहीं किया, हमारा मुख्यमंत्री इतने बड़े बंगले में रहता है, हमको बड़ी शर्म आती है, लेकिन मुख्यमंत्री जेल चला गया, वो मुद्दा नहीं है।
बिल्कुल नहीं सौरभ। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आप जनता जब इस्तीफा दे के अलग होंगे तो आप यही सोचेंगे ना कि भाई ऐसे मुद्दे के सहारे जाएं जो कि जनता एक्सेप्ट करे। आप ये कहिए कि हमको बुला के arvind kejriwal डांट दिए और इसके चलते हमने इस्तीफा दे दिया, कौन आपको पसंद करेगा? कोई भी व्यक्ति इस्तीफा देता है किसी पार्टी को जब छोड़ता है तो ऐसे नैरेटिव को चुनता है जिसके सहारे अपने आगे की राजनीति को चमका सके। इनके केस में ऐसा है भी नहीं कि कोई बहुत बड़े जनाधार वाले नेता हों या उस तरह की चीज़ें। मैंने आपको शुरू में बताया अपनी एक से ज़्यादा से ज़्यादा अगर बीजेपी में आएंगे, बीजेपी में आएंगे ही आएंगे और अगला चुनाव एक विधायक के तौर पर लड़ेंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना है।
अपनी सीट या एक आध सीट पर असर हुआ इनका।
ऐसा नहीं है कि बीजेपी में ही आ गया या कोई बहुत बड़े असेट हों, ऐसा दूर दूर तक नहीं होने वाला है। सिर्फ ये होगा कि वो कैंडिडेट बनाए जाएंगे क्योंकि छवि को लेकर ऐसी कोई समस्या नहीं। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि अगर पूछताछ में पाँच पाँच घंटे इनकी पूछताछ हुई है, मार्च में पूछताछ हुई थी, उस समय गिरफ्तार कर लिया गया, गया होता।
हम्म बिल्कुल।
अगर वही काम करना होता तो बाकी मंत्री अगर गिरफ्तार हो रहे थे तो ये भी हो गए होते। सही तौर पे उस बातचीत में, उस पूछताछ में वैसी कोई चीज़ इनके खिलाफ अब तक नहीं मिली होगी जिसके चलते ये रहा होगा। अगर ये तनाव नहीं होता और इनके डिपार्टमेंट के कामकाज को लेकर मुझे लगता है कि अगर ये बाधा नहीं खड़ी गई हुई तो अभी ये इस्तीफा नहीं होता है। इनके सामने ये समस्या ज़रूर होगी कि अगर आपने इतना विश्वास खो दिया, और जैसा कि पहले मैंने कहा कि आम आदमी पार्टी में खूब चर्चा चल रही है कि पैंतीस से चालीस विधायकों के टिकट काटे जाएंगे, arvind kejriwal ने, हाँ, और arvind kejriwal का टिकट काट देते उसके बाद ये कहाँ के रहते।
हम्म उसमें इनका भी नाम था।
तो शायद समय रहते हुए, क्योंकि बीजेपी ऑलरेडी अपनी तैयारी शुरू कर चुकी है, बहुत सारी सीटों पे बीजेपी कैंडिडेट भी फाइनल कर रही है, तो शायद समय रहते इन्होंने इस काम को कर लिया होगा कि कम से कम वहाँ अप्रोच कर सके।
हम्म। नहीं, एक चीज तो जैसे आपने भी कहा और वो पता भी चल रही है अब क्योंकि खबरें ऐसी तैरने लगी हैं, एलजी से इनकी करीबी या दोस्ती, ये एक बड़ी झगड़े की वजह शायद थी इनकी पार्टी के अंदर।
हाँ, बड़ी वजह रही होगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी और एलजी के तो 36 से भी दो बार 36 का आंकड़ा रहा है। कोई भी एलजी रहा हो, कोई मतलब अभी मौजूदा एलजी की बात नहीं है, तो एलजी के साथ जिस पार्टी का सरकार का इतना खराब रिलेशनशिप रहा, मैं खराब कह रहा हूँ क्योंकि नॉर्मली ये कोई पॉलिटिकल नहीं है, उस तरह से भी खराब रिलेशन रहा, उसके बाद उनके जो सबसे बड़े मंत्री हैं या एक बड़े मंत्री हैं, उनका रिलेशन उनके साथ अच्छा रहे और एलजी साहब खुद ही उनको झंडा रोहन के लिए, झंडा वंदन के लिए बुला लें, तो ये तो कैसे बर्दाश्त हो सकता है। और उसमें भी जब उन्होंने मुख्य सात मंत्री हैं केवल मुख्यमंत्री जी के लिए।
और सात तो मंत्री हैं दिल्ली में, मुख्यमंत्री मिला करके, उसमें भी एक टॉप का आदमी
लेकिन एक बात तो है ना सर, भले ही एलजी के कितने करीबी रहे, arvind kejriwal को बड़ी नाराजगी रही होगी, लेकिन arvind kejriwal के मंत्रिमंडल में रहे, उसके बाद आतिशी बनी उसके मंत्रिमंडल में रहे, तो कद तो इनका पार्टी के अंदर बड़ा रहा है।
हमेशा रहे।